कि नमस्कार आप देखने आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंग के साथ दोस्तों सी एनाई एंडी टिये यानि यहां कि जो सेक्रेटरी है मंजूशा में इनके कई इंटर्व्यू और गेसंस के साथ में जो अवैध तरीके से कबजा किया है गेसंस दोरा और इनके बीच मे जो डील हुई थी उस विशाय में हमने आप तक लगातार सच लेकर आया है लेकिन एक बड़ी खबर आप तक हम लेकर आया है कि गेसंस मामले में एंडी टीये का हाथ और एंडी टीये के ट्रस्ट मेंबर जो ट्रस्टी मेंबर है जिनका नाम है रचना सिंग रचना सिंग को EOW यानि की Economic Offenses Wing के तरफ से एक notice आया इसलिए आया क्योंकि CNA यानि की Church of North India जबलपूर में इनके मुख्य जो आरोपी हैं वहां के विशॉप PC सिंग है जो चार महिने की जेल की सजा काटके अभी anti-sepatrick bail पे बाहर है इनके सबसे करीबी अगर कोई बताई जाती है तो वो रचना सिंग बताई जाती है और रचना सिंग को इसलिए EOW के तरफ से नोटिस आया क्योंकि कहीं कहीं से उस 10,000 करोर का जो घोटाला हुआ है उसमें रचना सिंग का नाम है अब रचना सिंग पहले ही इनका मामला चल रहा है योडबलू के तरफ से आया और आने वाले 25 तारिको 25 जनवरी 2023 को इनके पती जिनका नाम संजय सिंग है और जबल पूर से मामला योडबलू डेल्ली में इन्हें बुलाया गया है और वहां पर इन्हें हाजिर होना है संभवता यह वहीं होंगे भी अब मामला ऐसा है कि यह योडबलू जबलू से मामला योडबलू देली तक चली गई और इसमें ED के इंटरफेयर सामने आ रही है इसमें ED भी अपनी जाज कर रे हैं करभाई कर रही इसमें मामला बहुत बड़ा है 10,000 करोड का है और रचना सिंग को EOW का नोटिस आना है अपने आप में बड़ा सवाल है अब इसकी लिंग इसके तार NDTA नाखपूर से कैसे जूड़ते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ सम्द 2021 में रचना सिंग मंजूशा मैम जो सेक्रेटरी है जिनका इंटर्व्यूम आपको बार-बार दिखा चुके हैं ये कुछ लोग NDTA के मेंबर बनें किसी भी तरीके से वो बने है वैद हो या अवैद हो जांच का विश्य है है उसके बाद यहां पर एक बड़ा मामला आया । और कियो देत कि दो करया एक द दो कर आइगा एक बड़ा सवाल उठता है उसमें सबसे बड़ी छिकाइती थी वड़ियो पैसों के ती लेंड जमीन के हेरा फिरी थी लेंड स्कैम के हेरा फिरी थी इसमें यो डबलू की कई शिकायते यो डबलू को इनके रचना सिंग के खिलाफ जा चुकी है और वही रचना सिंग अभी NDTA के ट्रस्ट मेंबर हैं अब यहां के ट्रस्टी मेंबर होके तो क्या यह सावाल नहीं उठता है जो काम वह जबलपूर में किया करती थी अवैद तरीके से और जिन पर अभी केस चल रहे हैं कारवाई चल रही है नोटिस पर नोटिस आ रहे हैं और फैसला जो भी हो उसका तो क्या इसकी संभाव नहीं है कि नागपूर में इस तरीके का कारे कर सकती है जिसका ए उसे व्यक्तिकत कोई फैदा मिलता है या नहीं मिलता है एक जाज का विशह है सोचने वाली विशह है तो सवाल यहां यह उठता है कि रचना सिंग मंजुशा मैं यह सब जब एंडी टीए के सदस से बनते हैं तो जो चीजे जबलपूर में हुआ करती थी क्या वही चीज़ से इस पे बाकी है और आने वाले में समय में हम आपको बताएंगे कि जबलपूर के तार और जबलपूर के मुखिय आरोपी के जो लोग थे उसके साथ में जो लोग सहयोग कर रहे थे उनके तार नाकपूर के CNA, NDTA से कैसे जुढते हैं और किस तरीके से यहां भी एक अवै सिंक साथ